Hello friends, welcome to my YouTube channel LM Academy. CLIS के स्पेशल lecture में हमने CLIS-014 और 013 को कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने वो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ से जाके आप उसे ज़रूर देखें। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आज हमारा CLIS-011 का Lecture-2 है। इससे पहले हमने lecture 1 को भी डिस्कस कर लिया है। आज के टॉपिक में हम top 20 multiple choice question को डिस्कस करेंगे। कल आपका exam है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। फुल फॉर्म वगैरह सारा आप देख के जाइएगा और आपके exam के लिए बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। तो आज हम 20 multiple choice question को डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारा telegram channel अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से ज्वाइन कर लें, जिससे आप डेली का डेली pdf अवेल कर सकेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो channel को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, वीडियो को like करें, channel को subscribe करें और अपने दोस्तों को भी share करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का lecture. तो फ्रेंड्स, ये हमारा CLIS-011 का Lecture-2 है। तो इसमें भी हम top 20 multiple choice question को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने lecture 1 में top 20 क्वेश्चन को डिस्कस किया था। ये सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आप इसे ज़रूर देखिएगा। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन देखते हैं। Physical condition of the books should be properly maintain, this is known as. इसके ऑप्शन है A collation, B conservation, C self arrangement, D organisation. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी कंजर्वेशन। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 2, dash is an important record of books which shows the position of any book on the shelves. तो इसमें से कौन सा होता है जो, जो भी बुक्स वगैरह के रिकॉर्ड होते हैं उसकी पोजीशन होती है, उसको पता लगाया जा सकता है। तो इसका जो ऑप्शन है A bay guide, B authority file, C accession list, D shelf list. तो जो भी हमको इम्पोर्टेंट रिकॉर्ड बुक वगैरह का पता करना हो या उसकी पोजीशन पता करना हो कि वो अलमारी में कहाँ पे रखी गई है, तो इसको हम सेल्फ लिस्ट से, लिस्ट से पता कर सकते हैं। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 3, books lost from the library are known through. तो अगर आपकी लाइब्रेरी में बुक लॉस्ट हो गई है तो उसको किससे पता लगाएंगे? इसके ऑप्शन से A stock verification, B charging and discharging, C shelf list, D accession register.
तो इसका जो राइट राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा स्टॉक वेरिफिकेशन। हम स्टॉक वेरिफिकेशन से जो भी बुक वगैरह लॉस्ट होती है उसको पता लगा लगा सकते हैं। तो देखते हैं स्टॉक वेरिफिकेशन क्या होता है। तो stock verification is very important function and involve checking of books that are in stock. तो ये चेक करता है कि जो भी बुक है स्टॉक में है कि नहीं, और ये साथ ही साथ काउंट करता है नंबर ऑफ मिसिंग बुक को। अगर कोई बुक वगैरह मिसिंग हो गई है तो उसको भी काउंट करता है। तो हम इसको स्टॉक वेरिफिकेशन के थ्रू पता कर सकते हैं कि कौन सी बुक लॉस्ट हुई है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number four, full form of DDC. DDC का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डिवे डेसिमल क्लासिफिकेशन। डीडीसी का फुल फॉर्म हो जाएगा डिवे डेसिमल क्लासिफिकेशन। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number five, Dewey Decimal classification first published in which year? जो डीडीसी है वो कौन सी ईयर पब्लिश किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है 1876 यूएस में, यूनाइटेड स्टेट में ये पब्लिश किया गया था 1876 में। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number six, full form of A S K. A S K का फुल फॉर्म क्या है? तो ए एस के का फुल फॉर्म होता है अप्रोच स्किल नॉलेज। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number seven, A S K approach skill knowledge principle is related to dash. तो जो एस के प्रिंसिपल होता है किससे रिलेटेड होता है? इसके ऑप्शन से A classification, B management, C I C T, D standards. तो जो एस के होता है अप्रोच स्किल नॉलेज, ये हमारा बेस्ड होता है मैनेजमेंट से। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number eight, full form of I I A. तो आई ए ए का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? तो इसका फुल फॉर्म हो जाएगा इंफॉर्मेशन इंडस्ट्री एसोसिएशन। ये सारे फुल फॉर्म ही इंपॉर्टेंट हैं, ये आप इसे ज़रूर देखिएगा। कल आपका एग्ज़ाम है तो फुल फॉर्म देख के ही जाइएगा, क्योंकि एमसीक्यू में फुल फॉर्म आने के चांसेस हैं। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number nine, which year I A founded in USA. USA में आई ए कौन सी ईयर में फाउंडेड किया गया, इसको इस्टेब्लिश्ड किया गया? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 1968 में। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number ten, library is a dash. तो लाइब्रेरी क्या है? तो लाइब्रेरी हमारा एक सोशल एजेंसी है, सामाजिक संस्था है लाइब्रेरी। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number eleven, who said public library is the responsibility of local and national authorities, it must be supported by specific legislation and financed by national and local governments. किसने बोला था ये? तो ये स्टेटमेंट दिया था यूनेस्को ने।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 12, full form of UNESCO. UNESCO का फुल फॉर्म क्या है? तो यूनेस्को का फुल फॉर्म हमारा है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 13, the term literary warrant was first introduced by. तो ये जो लिटरेरी वारंट टर्म है इसको सबसे पहले किसने इंट्रोड्यूस किया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ई वाइधान हुलमे ने। लिटरेरी वारंट टर्म को ई वाइधान हुलमे ने इंट्रोड्यूस किया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 14, Sir Sayyaji Rao Gaekwad third establish which type of library. तो ये जो सैयाजी राव थे इन्होंने किस टाइप की लाइब्रेरी इस्टेब्लिश किया था? तो इन्होंने पब्लिक लाइब्रेरी को इस्टेब्लिश किया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 15, Raja Ram Mohan Roy library foundation dash. इसके ऑप्शन से A promote public libraries, second located at Mumbai, C हो जाएगा इसका third promote school libraries, fourth हो जाएगा नन ऑफ दिस। तो ज-, राजा राम मोहन राव लाइब्रेरी फाउंडेशन है ये प्रमोट करता है पब्लिक लाइब्रेरीज़ को, ये पब्लिक लाइब्रेरीज़ को प्रमोट करता है और इसका जो ऑफिस है ये कोलकाता में है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 16, national library week is observe in India every year in which month. जो नेशनल लाइब्रेरी वीक होता है इंडिया में प्रत्येक साल किस मंथ को सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका जो, अ, ऑप्शंस हो जाएगा, अरे इसका जो सॉरी इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा नवंबर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 17, full form of I F L A. I F L A का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा international federation of library association and institution, ये हो जाएगा हमारा आई एफ एल ए का फुल फॉर्म। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 18, who was the first president of I F L A. तो आई एफ एल ए का फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन था? तो इसके ऑप्शन से A W C B Sayers, B S R Ranganathan, C Isaac Collins, D Melvil Dewey. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा इजैक कोलिंस। तो ये हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट थे आई एफ एल ए के।
तो फ्रेंड्स, ये lecture आपको कैसा लग रहा है ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और कल आपका एग्ज़ाम है तो आप देख लीजिएगा, सारे क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट हैं, इसको छोड़ के मत जाइएगा। और सारे एमसीक्यू में ये होता है कि आपको आंसर आप सामने दिख रहा होता है तो आप चार में से एक करेक्ट करना होता है। तो इसमें सबसे अच्छी बात होती है कि आपके सामने आंसर है, बस उसे आपको पिक करना है और टिक करना है। तो ये थोड़ा इजी होता है एमसीक्यू में कि आपके सामने आंसर दिख रहा होता है, बस उसको चूज करना होता है। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 19, the open access system was introduce in India by. तो जो ओपन एक्सेस सिस्टम होता है इंट्रोड्यूस किया गया था किसके द्वारा? तो इसके ऑप्शन है A Ranganathan, B Bowden, C Dickinson, D P N Cola. तो इसके जो राइट आंसर हो जाएगा इसका ए हो जाएगा, रंगनाथन ने किया था सबसे पहले इंट्रोड्यूस। तो आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है question number 20, UNESCO came into existence in the year. UNESCO कब आया, किस ईयर में एग्जिस्टेंस हुआ इसका? तो, तो इसके ऑप्शन है A 1944, B 1945, C 1946, D 1947। तो जो यूनेस्को आया था एग्जिस्टेंस में वो 1946 में आया था। आज एक होमवर्क भी दे रहा हूँ आपको, तो ये करना है आपको, इसको कमेंट सेक्शन में करके बताइएगा। आई ए सी स्टैंड्स फॉर, तो इसके ऑप्शन से A Indian Academic Council, B Information Analysis Centre, C International Analysis Centre, D none of the above. तो इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आई ए सी क्या होता है। तो कल आपका एग्ज़ाम है, उसके लिए ऑल द बेस्ट, अच्छे से तैयारी करके जाइएगा, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, एम सी क्यू क्वेश्चन ही हैं, आपके सामने आंसर दिख रहा होगा, उसको टिक करना होता है। तो चलिए आज का lecture हमारा यहीं तक था, मिलते हैं नेक्स्ट lecture में, धन्यवाद।